ब्लोक से पैटर्ण्स बनाना हारो एक पैटर्ण्स विद ब्लोक्स पार्ट वन इस वीडियो में हम सीखेंगे अपने आस पास पैटर्ण्स को पहचानना ब्लोक पैटर्ण्स को देख कर नियम पहचानना ब्लॉक पैटर्न के नियम पहचान कर उसे आगे बढ़ाना देखो तो यह दोनों बहने इंदू और मिष्टी बाग में क्या कर रही है? दीदी मैं आ गए अब क्या कर रही हो? आओ मिष्टी यहां बैठो देखो आज मैं ब्लॉक से पैटर्न बना रही हूं दीदी ब्लॉक से पैटर्न बनाना क्या होता है? देखो मेरे पास कुछ ब्लॉक हैं जिन पर डिजाइन बने हुए हैं अगर इन पर रंग लगा कर मैं किसी कागज या कपड़े पर इन्हें चाप कर एक डिजाइन बनाती हूं और डिजाइन बनाने के लिए इन्हें किसी क्रम में दोहराती हूँ तो उसे एक पैटर्न कहते हैं मैं इन ब्लॉक से इस कपड़े पर पैटर्न्स बनाऊंगी और फिर मां इस कपड़े से तुम्हारे लिए एक फ्रॉक बनाएंगी अरे वाह! दीदी तो हम अच्छा सा पैटर्न्स बनाएंगे पर दीदी मुझे पैटर्न के बारे में और बताओ न क्या पैटर्न सर्फ ब्लॉक से ये बन सकते हैं? नहीं मिष्टी हमारे आसपास भी बहुत सारे पैटर्न्स होते हैं जरा सर उठाकर आसमान में उन पंचियों को देखो कितने सुन्दर लग रहे हैं? हाँ, तुम्हें कुछ और नजर आया? वे सब वी के आकार में उड़ रहे हैं बिल्कुल सही, वे सब वी आकार के पैटर्न में उड़ रहे हैं अच्छा! अब इस तहनी को देखो इसमें कोई पैटर्न नजर आया? इसमें पत्ते बीच के डंडी के दोनों तरब बिल्कुल साप साथ लगे हैं और देखो दीदी, ये कितनी सुन्दर तरह से लगे हैं और ये फूल देखो इनकी पंखुडियां भी कितनी सुन्दर तरह से सजाई गई हैं ये भी एक पैटर्न है हमें प्रकृती में इस तरह के कई पैटर्न नजर आते हैं आसपास देखो क्या तुम्हें कोई और पैटर्न नजर आ रहा है? दीदी, मेरे पैट की उंग्लियों को देखो कैसे मेरी उंग्लिया बड़े से छोटे क्रम में है अरे, ये तो तुमने अच्छा पैटर्न ढूंडा बच्चों, आप भी वीडियो को रोग कर कुछ और ऐसे ही पैटर्न ढूँख सकते हो चलो, अब हम इस कपड़े पर ब्लॉक्स से पैटर्न बनाते हैं देखो, मेरे पास ये ब्लॉक्स हैं दीदी, मैं बनाओ? हाँ, बनाओ, पहले इस ब्लॉक्स पर रंग लगाओ और फिर उसको कपड़े पर लगाएंगे ठीक है ये देखो ये लो, अगला तुम लगाओ ऐसे दीदी? अरे नहीं, ऐसे नहीं पहले ये देखो कि मैंने पहले दो ब्लॉक्स कैसे लगाए हैं जिस नियम से उन्हें लगाया गया है अगर उसी नियम से आगे बढ़ेंगे तो ही पैटर्न बनेगा और यहां ये तो उल्टा हो गया अच्छा, ऐसे दीदी? हाँ, एकदम सही इस पैटर्न के नियम के अनुसार हम इस ब्लॉक को सीधा लगा रहे हैं और इसे ही दोहर आ रहे हैं दीदी, हम उल्टा ब्लॉक लगाकर भी पैटर्न बना सकते हैं हाँ, बिलकुल हम अपना नियम बनाकर भी पैटर्न बना सकते हैं देखो अब इस पैटर्न को देखो और बताओ यह किस नियम से बनाया गया है यह ब्लॉक को उल्टा और सीधा प्रिंट करके आपने कितना सुन्दर डिजाइन बनाया है तो इस पैटर्न का नियम क्या हुआ इस पैटर्न का नियम है पहले दो सीधे ब्लॉक और फिर दो उल्टे ब्लॉक को क्रम में लगाना एकदम सही और ऐसे ही इस नियम से हम इस पैटर्न को आगे बढ़ा सकते हैं आओ मैं तुम्हें और नए ब्लॉक डिजाइन दिखाती हूँ हाँ हाँ दीदी दिखाओ दिखाओ मुझे बहुत मज़ा आ रहा है इस भिंडी को मैं थोड़ा काट लेती हूँ ये देखो अगर इस पर रंग लगाकर इसे कपड़े या कागर्स पर लगाएं तो ये भी एक ब्लॉक की तरह उपयोग किया जा सकता है हाँ दीदी ये तो एक ब्लॉक की तरह है हाँ हम इनसे भी अलग-अलग पैटर्ण बना सकते हैं इस तरह सबजी से डिजाइन मैंने तो सोचा ही नहीं था अब सोच कर बताओ क्या किसी और सबजी या खाने की वस्तुओं को हम ब्लॉक की तरह इस्तिमाल कर सकते हैं हम शिमला मिच अकरोट शाबाश बच्चों आप वीडियो को रोब कर कुछ और ऐसी वस्तुओं के बारे में सोच सकते हो ये देखो मिष्टी मैंने तुम्हारी फ्रॉक के लिए ये पैटर्ण बनाया है पहले मैंने लाल रंग से इस ब्लॉक से ऐसा पैटर्ण बनाया फिर पीले रंग से इस ब्लॉक से ऐसा पैटर्ण और फिर हरे रंग से ये भिंडी से पैटर्ण बनाया है इसे ऐसे ही बार-बार दोहराया है ममी जल्दे आओ देखो देदी ने मेरे लिए क्या खूब पैटर्ण बनाया है अब आप मेरे लिए एक संदर सी फ्रॉक बना दो इस वीडियो में हमने सीखा अपने आसपास पैटर्ण को पहचाना ब्लॉक पैटर्ण को देख कर नियम पहचाना ब्लॉक पैटर्ण के नियम पहचान कर उसे आगे बढ़ाना